बाबा साहिब जो ऐसा व्यक्तित्व है जिनके आदर्स मुल्यों को अपनाने वाले देश में पहुत ही कम है तो उसको देखते हुए बाबा साहिब के बारे में मैं थोड़ा भूत काल में जाना चाहूँगा कि भूत काल में हजारों साल से जो वर्ण व्यवस्ता है हमारी उसमें ये बाबा साहिब जिस समाज से आते हैं उस समाज को हमेशा निचाही गिनते आ रहे हैं जब बाबा साहिब जिस समाज से आ रहे हैं उस समाज में से जब उन्होंने एक अप्यासी विद्यार थी और बहु उस समय मैं जब तक मानता हूं तब तक देश के अंदर सबसे ज़यदा अगर कोई डिकरी-धरी विद्वान है तो बाबासायदे। तो बाबासाइब के हाथ में इस देश का सव्विधान बनाने का जो भी जिम्वेदारी आई। उस समय अगर बाबाई साब ने सोचा होता कि भूतकाल के अंदर हमारी समाज किस-किस दोर से गुजरा हुआ है, तो उस दोर को बद्दे नजर रखते हुए, उन्होंने अगर चाहा होता, तो सब्विधान में, उनके समाज के बारे में ही ज्यादा इंपोर्टन्स दे के उस समविधान बनाते हैं, लेकिन नहीं, उन्होंने अपनी निष्टा, फरज, नहितिकता, सब समझते हुए, देश को सब से उपर रखते हुए, आने वाले पचास या सो सालों में अवारा देश कैसा हो सकता है, उस हिसाब से उन्होंने एक्य बंधूता, इंसानियत के तोर प बीचे कुछ सालों के अंदर बाबा साहिब को हेतो पुर्वक या कुछ क्या कारण होंगे, उस हिसाब से बाबा साहिब को पहचान धिरे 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 काम होने लगे। तो उस पहचान को आगे लाने के लिए एक बाबा साथ की जो भी पहचान है, उनकी जो भी विदवत्ता है, उनकी जो भी सोच देश को लेके रही है। पुस्तिका को घरगर पहुचाने का एक मिशन हम स्टार्ट किया है तो उस पुस्तिका को लेके आज हमारे अधर्णिय्य हरीका का गे घर आना हुआ है तो उन्होंने स्वयम्भू, जब हमने बात बताई थी, तो स्वयम्भू उन्होंने बताया था, कि मैं उपर से 500 पुष्टिका घर घर पहुचाने की कोशिस करूँगा, और उन्होंने आज हम 500 पुष्टिका उनको देने के लिए आए, तो उनका भी मैं शुक्र गुजार हू कि बाबा साहिब का जो भी सपना है और उनकी जो सोच विचार लोगों तो पहुचाने का बीड़ा उठाया है, उसके लिए सुक्रिया दा करता हूँ, तो बाबा साहिब की जो भी सोच है, अगर उन्होंने ऐसा सोचा होता तो समाज के बारे में लेकिन वो जो सम्वीधान जो आज का जो भारत हम देख सकते हैं, तो लोक साही है, बंदूतो है, भाई चारा है, डेमोक्रेसी है, उसका अगर एक ही कारण है और उसके पीछे कोई देखा जाने जाने के वो क्या है, और कैसे देश को देखना चाहते हैं, इसके लिए सुना उसके लिए शुक्रिया, तो ये थे हमारे साथ इदायत बाई, इदायत बाई गुजरात के पालंपूर निवासी है, मानवतावादी है, और गांधियन फिलोसोफी में विश्वास रखते हैं, डॉक्टर बाबा साहब की विचारधारा पर काम करते हैं, सनमान्य बहर मेक्वनसी साहब की किताब, घर बहुत आभार इदायत बाई